Hi viewers, आज हम देखेंगे sector 137 NOIDA ये NOIDA का एक ऐसा residential sector है जहां पर ज़्यादा तर high-rise buildings है और अभी हम 137 की तरफ जा रहे हैं दोस्तों from 93 sector left side में आप nursery देख सकते हैं काफी और ये जो signal है, यहां से left लेने के बाद sector 137 स्टार्ट हे जाता है right side में, मतलब 137 से ठीक पहले, right side में अभी जो आप देख रहे हैं यहां पर कुछ office buildings हैं, कुछ commercial buildings हैं most of them are offices और left side में आप देखेंगे बायो डाइवरिसिटी पार्क जो अभी कुछी टाइम पहले जिसका inauguration किया गया था तो एक काफी बड़ा पार्क है, काफी बड़ा स्पेस है और definitely आप विजट कर सकते हैं, खासकर winters में सामने आप देख रहे हैं, metro station and metro की line सो एक बहुत ही अच्छी connectivity है सेक्टर की, सेक्टर 137 की और यह जो metro line है वो NACZ से भी निकलती है और great and order तक जाती है तो connectivity wise नए सेक्टर में काफी अच्छी connectivity है इसकी enter करते ही सेक्टर में आप देख सकते हैं, SKS World School यह एक नया स्कूल है, इसकी अलएड़ी एक ब्रांच right extension में है, बट अब यह सेक्टर 137 में भी आ रहे है अब यह under construction है and next session से इसका पहला session स्टार्ट होगा, next year से right side में आप देख सकते हैं इसके ठीक सामने, SKS के सामने mattress vision SKS school की building अभी भी आप देख सकते हैं, यहां पर SKS World School end होता है, तो काफी space है school के पास उसके बाद, स्टार्ट होता है, paramount golf, paramount floor available, माफ करिएगा, left side में आप देख सकते हैं, commercial है, paramount floor available का, तो paramount, अगर आप इसका site plan देखें, तो काफी कुछ open central space है इसमें, which is good, यह entrance है, तो site plan इसका, काफी अच्छा है, and floor plans भी, जो initially launch हुए थे, उनके काफी अच्छे हैं, loading उतनी नहीं है, इसके बाद, paramount floor available के बाद आता है, gulsion vivante, जो की, comparatively छोटा project है, बट काफी अच्छा consider किया जाता इस sector में, quality-wise, this is considered one of the best, along with पूरवांचल, तो यह commercial है, विवांटे का, again, दोनों, जो हमने देखे, अभी paramount और गुल्शन, इन दोनों के, जो commercial है, उनकी entrance, जो है separate है, from the residential compound, इसके बाद आता है, जनारा डुफिडल, इसका area भी लगबग गुल्शन, विवांटे जितना ही है, और इसका भी commercial है, बट commercial, इसका आप देखेंगे, तो entrance, जो है, वो residential के साथ भी है, और बाहर वालों के लिए, अभी आपने entrance देखा था, जो बाद में है, इसके बाद Felix Hospital है, जो, आस पास लगबग, तीन कुमेटर के radius में, सबसे बड़ा hospital है, उसके बाद JP Hospital है, अब हमने left ले लिया है, दोस्तों, वहाँ से, right side में आपने कुछ, again, office spaces देखे, यह सबसे पहले जो project आता है, पारस टियरा, यहाँ पे initially, जो आगे आप देख रहे हैं, अभी यह जो entrance है, low-rise floors के लिए है, low-rise floors definitely एक बहुत अच्छा option है, अगर कोई low-rise देखना चाह रहा है, तो low-rise floors पारस टियरा में definitely consider किये जा सकते हैं, because वो stand out करते हैं, इसके बाद आप देख सकते हैं, राइट साइड में इसके शादरा विलेज है, जहां पर काफी सारी शॉप्स भी open है, और अभी भी हम पारस टियरा में ही है, एफ्ट साइड में आपके, यहां से पारस टियरा खतम होता है, और शुरू होता है Logics Blossom County, यह जो प्रॉजेक्ट है, वो 25 एकर्स में है, और अब फिलाल ATS इसको कम्प्लीट कर रही है, क्योंकि Logics NCLT में चले गया था, और प्रॉजेक्ट की खास बात है कि, open space, जो है, central space, जो है, वो one of the best है, in the hole of Noida, तो काफी अच्छा open space है, इसमें बीच में central space है, गुलाई में, राइट साइड में अब हमने left ले लिया है, दोस्तों, और आप राइट साइड में भुटानी देख सकते हैं, जो की एक, again, एक commercial, that is retail come office spaces, की building है, लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं, super tech eco city, और initially जो भी आप देख रहे हैं, tower यहाँ पर यह है, यहाँ पर सबसे अच्छा प्राइट साइड में आप देख सकते हैं, काफी flats हैं इसमें, density ज्यादा है, because of studio apartments, but otherwise एक अच्छा project है, और इसके बाद अब भी, जो आप देख रहे हैं, वो है पुरवांचल, royal park, यहाँ पर सबसे अच्छा project माना जाता है, maintenance के हिसाब से, और coming from पुरवांचल, वो की surprising बात है भी नहीं, तो पुरवांचल end होने के बाद, आता है शुब कामना, which unfortunately, एक मातर ऐसा project है, यहाँ पर जो अभी तक, डिलेवर हुआ नहीं है, इसके ठीक सामने आप देख सकते हैं, CNG, अब हमने almost पुरवा सर्कल कम्प्रीट कर लिया है, राइट साइड में आप देखेंगे, तो आपको इंडिया टीवी का आफिस भी देखेगा, अब लेफ्ट साइड में हमने लेफ्ट ले लिया है, ताकि हम पूरा जो अपना रेक्टेंगल है, वो कम्प्रीट कर सकें, अब आप यह अभी भी शुकामना देख रहे हैं, और इसके तुरंद बाद आता है, एक्जॉटिक अफ्रेस्ट को, विच इस दी लास्ट प्रोजेक्ट इन सेक्टर 137, यह इसके एंटरेंस है, काफी उपन स्पेस है एंटरेंस से पहले, तो मैं आशा करता हूँ दोस्तों आपको, हमारा यह वीडियो जो सेक्टर 137 का है, वो पसंद आया होगा, यह एक होट डेस्टिनेशन है, नॉइडा में इन्वेस्टमेंट के लिए, खासकर अगर आप सेल्फ यूज़ और हाई राइस आप देख रहे हैं, तो एक बहुत अच्छा उप्शन है, आशा करता हूँ दोस्तों, आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, और ऐसे ही, वीडियो देखने के लिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, और गोफार रिवीज इन्गो विजिट करिए, थैंक यू,